Hello guys, welcome to the channel. आज के इस वीडियो में हम लोग मेनली बात करने वाले हैं bsnl 4G के ऊपर। अगर आपको नहीं पता तो bsnl टाटा के साथ मिलकर 4G लॉन्च करने में लगा हुआ है और अपडेट्स की माने तो कुछ एरियाज में bsnl ने 15 अगस्त से पहले ही 4G रोल आउट कर दिया है। अगर आपको ये बात नहीं पता तो वीडियो को शुरू से लेकर लास्ट तक पूरी देखना, क्योंकि आज की इस वीडियो में आप, मैं आपको सारी चीज़ें बताने वाला हूँ ए टू जेड कि bsnl 4G कब लाएगा, bsnl 4G कैसे रोल आउट करेगा, क्या क्या सीन है bsnl का। तो वीडियो को स्टार्ट करने से पहले मैं आपको बता दूं, अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। इधर या फिर इधर रेड कलर का सब्सक्राइब बटन आ रहा होगा, सिंपली से दबा लीजिएगा और बेल आइकन भी दबा लीजिएगा, ताकि जब भी मैं कोई नई वीडियो अपलोड करूं आपको तुरंत से नोटिफिकेशन मिल जाए। तो वीडियो तुरंत से स्टार्ट करते हैं, ज़्यादा टाइम वेस्ट नहीं करते हैं। तो जैसा कि आपको पता होगा कि bsnl अभी तक थ्री जी सर्विसेज ही प्रोवाइड करता है। हालांकि कुछ एरियाज़ में, साउथ की कुछ सिटीज़ में और नॉर्थ की कुछ सिटीज़ में, बड़ी बड़ी मेजर सिटीज़ में आपको bsnl को 4G देखने को मिल जाएगा और बाकी बड़े बड़े शहरों में bsnl की 3G की हाई स्पीड इंटरनेट स्पीड आपको देखने को मिल जाएगी। लेकिन अगर हम बात करते हैं गांव की या छोटे शहरों की, तो वहां पे bsnl की हालत बिल्कुल ख़राब है। तो इसी के चलते हुए bsnl को जो है गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने काफ़ी ज़्यादा फंड दिया है और अभी भी फंड रेस कर रही है। हालांकि ये दिक्कत है गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की कि bsnl को एकदम से पैसा नहीं दिया जा रहा है। ये bsnl को कोई बड़ी कंपनी या कोई अच्छी खासी कंपनी या ज़्यादा कंपनी मिल के जो है उसको नहीं बना रही है। अभी का bsnl का सीन देखें तो bsnl का पार्टनरशिप हुआ है टीसीएस के साथ। टीसीएस टाटा ग्रुप की एक सब्सिडरी कंपनी है जो कि दूसरी कंपनियों के लिए काम करती है। तो bsnl और टीसीएस का पार्टनरशिप हुआ था। bsnl और टीसीएस मिलकर जो है 4G रोल आउट करने वाले थे इंडिया में, लेकिन टीसीएस को पर्याप्त पैसा ना मिलने के कारण, जी हाँ, आपको पता होगा कि गवर्नमेंट पैचेस में यानी धीमे धीमे किस्तों में पैसे दे रही है। तो टीसीएस ने बिल्कुल बोल दिया था कि भाई मेरे को इतना पैसा चाहिए, जब इतना पैसा मिल जाएगा तभी हम आगे कुछ कर पाएंगे। तो जैसे ही टीसीएस एक सेट अमाउंट मिल गया है तो टीसीएस ने अपना काम तेज कर दिया है। टीसीएस को सबसे पहला टेंडर मिला था कि आपको 6000 टावर को अपग्रेड करने हैं, यानी 3G से अपग्रेड करके 4G टावर बनाने हैं। तो टीसीएस ने लगभग वो काम पूरा कर लिया है। अभी तक 95% ऑफ टावर जो 6000 में से थे वो 4G एनेबल्ड हो गए हैं, वो 4G कैपेबल हो गए हैं, अब उनसे 4G दिया जा सकता है। तो अभी आने वाले टाइम में अभी वेट करते हैं 15 अगस्त का, क्योंकि 15 अगस्त को BSNL मेजर मेजर सिटीज़ में 4G रोल आउट करने वाला है। और ये बात भी निकल के आ रही है, कुछ लोग मेरे सब्सक्राइबर जो है मुझे इंस्टाग्राम पे और मेरे कमेंट बॉक्स में कमेंट कर रहे हैं कि भाई मेरे तरफ पहले 3G था, लेकिन अभी कल रात से या परसों रात से 4G हो गया है। तो ये भी कई जगह हो रहा है कि 3G से 4G स्विच हो जा रहा है, बिना किसी अनाउंसमेंट के तुरंत से bsnl जो है 4G प्रोवाइड करने लग रहा है। तो मैं उनको बता दूं कि जहां भी bsnl अचानक से 4G दे रहा है तो वहां पे 4G की testing चल रही है, वहाँ पे जो भी bsnl ने इक्विपमेंट्स लगाए हैं, टीसीएस ने मिलकर इक्विपमेंट्स लगाए हैं, उनकी testing चल रही है कि वो अच्छे से काम कर रहे हैं या नहीं कर रहे हैं। तो अगर आप उस एरिया में आते हैं, उस क्षेत्र में आते हैं, तो आप, तो आप ये कह सकते हैं कि आप भी जो है testing के लिए चुने गए हैं और आप testing पर्पस से 4G यूज़ कर रहे हैं। हालांकि अगर हम ऑफिशियल डेट की बात करें तो ऑफिशियल डेट तो 15 अगस्त ही है। 15 अगस्त को ही देखने को मिलेगा कि bsnl कहाँ कहाँ जो है 4G लॉन्च करता है। आपको क्या लगता है कि क्या bsnl की सर्विसेज जो है लॉन्च होंगी जल्द से जल्द? क्योंकि काफ़ी सारे मंत्रियों के ये बयान निकल के आए हैं कि भी 18 महीना, कुछ बोल रहे हैं 24 महीने लग सकते हैं bsnl को 4G रोल आउट करने में। लेकिन अगर आप मेरी माने तो bsnl हमेशा पैचेस में ही 4G रोल आउट करेगा। जैसा कि कुछ एरियाज में bsnl पहले से 4G दे रहा है, वैसे ही धीमे धीमे bsnl ऐसे रोल आउट करेगा और आने वाले 18 महीने या 24 महीने में आपको पूरे पैन इंडिया, पूरे होल इंडिया में आपको bsnl का 4G देखने को मिल जाएगा। तो आपकी क्या राय है नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट जरूर करना। आज की वीडियो में मेरा एक छोटा सा सवाल है, नीचे कमेंट बॉक्स में आप कमेंट जरूर करना कि आप कौन सा सिम यूज़ करते हैं, सिम यूज़ करने के साथ आप कौन सा प्लान लेते हैं, आप कितना डेटा जो है पूरे दिन में खर्च कर लेते हैं। अगर आपके पास थोड़ा सा टाइम हो तो नीचे कमेंट बॉक्स में ये सारी चीज़ें लिख देना, क्योंकि मैं भी देखना चाहता हूँ कि सबसे ज़्यादा कौन सा सिम यूज़ होता है। तो आई होप आप सभी को ये वीडियो जो है पसंद आएगी। वीडियो पसंद आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। मिलते हैं किसी ऐसी वीडियो में, तब तक के लिए बाय।